नमस्कार, Zee News देख रहे हैं आप। मैं हूं अदिति अवस्थी। शाम के 6:30 बजने वाले हैं और आप देख रहे हैं नए भारत का 2020, एक ऐसा शो जिसमें आपको सिर्फ 20 मिनट में दिन की 20 बड़ी खबरें देखने को मिलेंगी। साथ ही आपके लिए उन खबरों के पीछे की पूरी कहानी समझना भी आसान होगा। हम चाहते हैं कि इस कार्यक्रम के जरिए आप खबरों में, तर्कों में, तथ्यों में और जानकारियों में 19 ना रहें बल्कि 20 बने। तो शुरुआत करते हैं पहली खबर से। देश की कोई भी यूनिवर्सिटी अपनी पढ़ाई को लेकर खबरों की सुर्खियों में आती है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से ये यूनिवर्सिटी हिंसा और हंगामे को लेकर सुर्खियों में है। जामिया यूनिवर्सिटी में आज फिर हंगामा हुआ। आज छात्र सड़कों पर नहीं उतरे बल्कि कैंपस के अंदर ही वीसी दफ्तर का घेराव करने पहुंच गए।
जामिया यूनिवर्सिटी में आज उम्मीद पहले की तरह पढ़ाई शुरू होने की थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जामिया यूनिवर्सिटी के छात्र आज कैंपस में वीसी दफ्तर के पास जमा हो गए। छात्रों ने वीसी के खिलाफ नारेबाजी की। छात्रों का आरोप था कि कैंपस के भीतर पुलिस के घुसने को लेकर वीसी ने अब तक क्यों नहीं कुछ किया। पुलिस के खिलाफ और छात्रों की पिटाई के खिलाफ एफआईआर क्यों नहीं दर्ज करवाई गई। छात्र जब वापस लौटने के लिए तैयार नहीं हुए तो वाइस चांसलर नजमा अख्तर को छात्रों के बीच आना पड़ा। छात्रों की मांग पर जामिया में परीक्षाएं अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गईं। एफआईआर के लिए अब यूनिवर्सिटी प्रशासन कोर्ट जाने के विकल्पों पर विचार कर रहा है।
जामिया में पुलिस के खिलाफ इस जंग का अंजाम तो आगे पता चलेगा, लेकिन इतना तय है कि जो छात्र पढ़ना चाहते हैं, वक्त पर परीक्षा देना चाहते हैं, वो वक्त पर एग्जाम नहीं दे सकेंगे। जैसे जैसे वक्त बीतेगा छात्रों का नुकसान भी बढ़ता जाएगा। वाइस चांसलर नजमा अख्तर ने इस पूरे मामले पर क्या कहा, सुनिए।
आप लोग प्लीज आप पूरा तो सुनिए, आधी बात पे बोलने लगते हैं। हम हैं जो भी चीजें, उसके बावजूद भी हम लोगों ने ऑब्जेक्शन भेजा है उसी गवर्नमेंट को जिसके हम एम्प्लॉय हैं, भेजा है उसको, और बार बार उसके पीछे लग रहे हैं। अब हम कोर्ट भी जाएंगे, ठीक है।
JNU में हिंसा करने वालों की पहचान के साथ साथ अब पूछताछ करने का दौर भी शुरू हो चुका है। JNU में आज एसआईटी की टीम आरोपी छात्रों से पूछताछ करने पहुंची। पुलिस एक और खुलासा कर चुकी है। हिंसा के बाद जिस नकाबपोश लड़की की तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से फैली थी, पुलिस ने उसे पहचान लेने का दावा किया है।
ये तस्वीर आपने भी सोशल मीडिया पर देखी होगी। इस तस्वीर को लेकर कई तरह के दावे भी आपने सोशल मीडिया पर पढ़े होंगे। हाथ में डंडा और मुंह पर कपड़ा बांधे ये लड़की JNU में तोड़फोड़ और मारपीट करने वाले ग्रुप में शामिल थी। लड़की ने चेहरे को पूरी तरह से ढक लिया था, लेकिन पुलिस ने अब इस लड़की को पहचान लेने का दावा किया है। पुलिस के मुताबिक ये लड़की JNU की नहीं बल्कि Delhi यूनिवर्सिटी की है। पुलिस के मुताबिक ये लड़की Delhi के दौलत राम कॉलेज की छात्रा है और इसका नाम कोमल शर्मा है। कोमल शर्मा को भी पुलिस पूछताछ के लिए नोटिस भेजेगी।
Delhi पुलिस की एसआईटी छात्रों की पहचान करने के साथ ही स्टाफ और टीचर्स से भी पूछताछ शुरू कर रही है। आज JNU में पूछताछ के लिए एसआईटी की टीम पहुंची।
JNU हिंसा के मामले में आज Delhi पुलिस की क्राइम ब्रांच ने उन 9 लोगों से पूछताछ की जिनकी उन्होंने पहचान कर ली थी। आज एसआईटी ने आरोपी छात्र पंकज मिश्रा से पूछताछ की।
वहां पे मैं निकल रहा था कि क्या हुआ है, जब देखने के लिए मैं गया कि इतना शोर शराबा क्यों हो रहा है, तो मैं वहां से निकल रहा था तो वहां से किसी ने मेरा फोटो उठा के ABVP के कोई जनरल सेक्रेटरी या नेशनल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने आशीष चौहान ने, उन्होंने डाला था और सेम वही फोटोग्राफ उठा के Delhi पुलिस ने मेरे खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दिया।
JNU हिंसा मामले में 4 टीचर्स के स्टेटमेंट्स रविवार को रिकॉर्ड किए जा चुके हैं। अब तक इस मामले में कुल 45 लोगों के स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड किए जा चुके हैं। ये सारी पूछताछ JNU कैंपस में ही हुई है।
JNU हिंसा मामले में Delhi हाईकोर्ट ने फेसबुक, गूगल और व्हाट्सएप को नोटिस जारी किया है। वहीं CAA के खिलाफ शाहीन बाग में धरने के खिलाफ भी हाईकोर्ट में याचिका दी गई है। JNU में हिंसा को लेकर व्हाट्सएप समेत अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कई तरह के वीडियो और फोटो वायरल हुए थे, जिससे कई प्रदर्शनकारियों की पहचान हो सकती है। अब Delhi हाईकोर्ट ने नोटिस जारी कर फेसबुक, गूगल और व्हाट्सएप को हिंसा से जुड़े वीडियो को सुरक्षित रखने को कहा है। नागरिकता कानून और एनआरसी के विरोध में एक महीने से ज्यादा वक्त से Delhi को बंधक बनाने वाले लोगों के खिलाफ Delhi हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। याचिका में कहा गया है कि Delhi नोएडा को जोड़ने वाली शाहीन बाग और कालंदी कुंज की सड़कों को खुलवाया जाए। रविवार को लोगों ने प्रदर्शन भी किया था। देश की तमाम बड़ी खबरों के बीच आज यूपी से बहुत बड़ी खबर आई है। यूपी की राजधानी लखनऊ और Delhi से सटे नोएडा में अब पुलिस कमिश्नर होंगे, यानी प्रशासन की शक्ति का एक बहुत बड़ा हिस्सा अब पुलिस के पास होगा। अब Delhi की तरह नोएडा में भी पुलिस कमिश्नर, डीसीपी, एसीपी जैसे पद होंगे।
यूपी पुलिस सिस्टम में आज एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। पहली बार यूपी के 2 शहरों में पुलिस कमिश्नर सिस्टम की शुरुआत हो रही है। अब इन 2 शहरों में पुलिस के पास पहले से ज्यादा कानूनी अधिकार होंगे। यूपी के इन दोनों शहरों में एडीजी रैंक का पुलिस कमिश्नर होगा, आईजी रैंक का ज्वाइंट पुलिस कमिश्नर होगा, डीआईजी रैंक का एडिशनल पुलिस कमिश्नर होगा, एसपी रैंक के डिप्टी पुलिस कमिश्नर होंगे, एएसपी रैंक के असिस्टेंट पुलिस कमिश्नर होंगे। फायदा यह है कि अब धारा 144 लागू करने, रैलियों की इजाजत देने, हथियार लाइसेंस देने जैसे कई अधिकार पुलिस के पास होंगे।
यूपी में पुलिस सिस्टम को मजबूत बनाया जा रहा है। वहीं जम्मू Kashmir में एक पुलिस वाला पूरे पुलिस सिस्टम पर सवालिया निशान लगा रहा है। हम बात कर रहे हैं जम्मू Kashmir में आतंकियों के साथ पकड़े गए डीएसपी देवेंद्र सिंह की। देवेंद्र सिंह के बारे में चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। आगे की जांच एनआईए करेगी। हमारे संवाददाता खालिद हुसैन की रिपोर्ट देखिए।
मिलिटेंट्स के साथ पकड़े गए डिप्टी एसपी देवेंद्र सिंह मामले की जांच अब नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए करेगी। स्टेट पुलिस ने इसकी कंसेंट दे दी है। आज एनआईए की टीम Srinagar में एक्सपेक्टेड थी, लेकिन भारी बर्फबारी और फ्लाइट्स न ऑपरेट होने के कारण वे Srinagar नहीं पहुंच पाई। लेकिन किसी भी वक्त एनआईए इस केस को ले सकती है और इस पर जांच शुरू कर सकती है। आज दिन भर भी इस मामले में जांच पड़ताल होती रही।
डिप्टी एसपी के दोनों निवास त्राल और Srinagar में छापामारी जारी रही ताकि और सबूत जुटाए जा सके।
लखनऊ में कमिश्नर सिस्टम की शुरुआत होने के साथ ही पुलिस को बड़ी कामयाबी भी मिली है। पुलिस ने लखनऊ में नकली नोट छापने वालों को पकड़ा है। ये गैंग 100 और 50 के नकली नोट तैयार करते थे। 2 लाख से ज्यादा नकली नोट बरामद किए गए हैं। खुलासा हुआ है कि पिछले 1.5 साल से ये गैंग काम कर रहा था। ये गैंग 40% के कमीशन पर नोट की सप्लाई करता था। ये खुलासा आलमबाग पुलिस ने किया है। और अब आपको दिखाते हैं देश भर में बर्फबारी की अलग अलग तस्वीरें और शुरुआत करते हैं जम्मू Kashmir से, जहां आसमान से सफेद आफत बरस रही है, जिसने पूरी घाटी की कपकपी छुड़ा रखी है।
पूरी Kashmir घाटी बर्फिस्तान नजर आ रही है। Srinagar हो, गुलमर्ग हो या फिर सोनमर्ग, हर तरफ बर्फ ही बर्फ है। डल झील के शिकारे बर्फ से ढक गए हैं।
Kashmir घाटी में बीती रात से ही बर्फबारी फिर से एक बार देखने को मिल रही है। बीती रात से ही लगातार यहां Srinagar सहित विभिन्न इलाकों में, चाहे वो गुलमर्ग हो, सोनमर्ग हो, पहलगाम हो, बर्फबारी का सिलसिला जारी है।
बर्फबारी की वजह से Srinagar हवाई अड्डे पर विमानों की आवाजाही प्रभावित हुई है। मौसम विभाग ने जम्मू और Kashmir रीजन में मंगलवार तक भारी बर्फबारी की आशंका जताई है। लद्दाख में भी कड़ाके की ठंड पड़ रही है। कारगिल और द्रास में तापमान 0 से 20 डिग्री तक कम हो गया है। यहाँ मौसम विभाग ने 16 जनवरी तक येलो वार्निंग जारी की है।
पहाड़ों पर इन दिनों भारी बर्फबारी से आफत आई हुई है, लेकिन कुदरत के इस अटैक के बीच हम आपको बेहद खूबसूरत तस्वीरें भी दिखाते हैं। जरा सोचिए, एक तरफ ठंड से बचने के लिए लोग घरों में ही रहते हैं, वहीं अगर वो घर ही बर्फ का हो तो कैसा हो। कुछ यही अनुभव लोगों को मनाली में मिल रहा है, जहां सैलानी बर्फ के घर में रहकर छुट्टियां बिता रहे हैं।
चारों तरफ बर्फ, वहां ऐसा आशियाना जो बर्फ से ही बना हो। कुछ ऐसा ही मनाली में अब लोगों को भा रहा है। 10,000 फीट की ऊंचाई पर घने जंगलों के बीच बसा हुआ मनाली का सेथन गांव, जो इग्लू हाउस के नाम से भी फेमस है।
लगभग 10,000 फीट की ऊंचाई पर इस स्थान पे खड़ा हूं। इसका नाम सेथन है। यहाँ के दो लोकल लड़के हैं जो कि बर्फ का घर बना रहे हैं, इग्लू हाउस बना रहे हैं। सैलानी यहाँ पर इसीलिए पहुंच रहे हैं ताकि इस बर्फ के घर का एक्सपीरियंस ले सकें।
खून जमा देने वाली ठंड से बचने के लिए बर्फ से बने इन घरों को खास तौर पर डिजाइन किया जाता है। इग्लू बनाने के लिए ठोस बर्फ के टुकड़ों को आपस में जोड़ देते हैं। इग्लू के अंदर किसी का दम ना घुटे, इसलिए इग्लू की छत पर एक छेद भी किया जाता है। सैलानियों के लिए बर्फ के घर में रहने का रोमांच ही अलग है। -15 डिग्री सेल्सियस के बीच सैलानी बर्फ के बने इन घरों में अपनी छुट्टियां मनाने पहुंचे हैं।
और अब आपको ले चलते हैं बर्फ के घर यानी इग्लू हाउस के अंदर और दिखाते हैं कैसे चारों ओर बर्फ के बीच बने इन घरों में टूरिस्ट एंजॉय कर रहे हैं।
इस वक्त हम लोग इग्लू हाउस के अंदर हैं और तमाम जो तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टूरिस्ट हैं, लड़कियां हैं यहाँ पर जो यहाँ पर ठहर रही हैं। तो आपको इग्लू हाउस के बारे में कैसे पता चला था और किस तरीके से एक्सपीरियंस आपका रहा है इग्लू हाउस में ठहर रही हैं आप?
एक्चुअली फ्रेंड के थ्रू पता चला था एंड it's very awesome. ये ऐसा लगा नहीं था कि इतना कूल रहेगा एंड थोड़ा गर्म है अंदर, ऐसा नहीं कि बहुत ठंडी है, बट it's very nice, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिला है।
बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस, ऐसे लगा नहीं था, मतलब इतना मस्त लग रहा है यहाँ पे, बहुत पीसफुल है, it's very nice.
और यहाँ पे थोड़ा एस्किमो वाला फील हो रहा है, इग्लू हाउस है ना, तो इग्लू में बेसिकली एस्किमोज रहते हैं, सो ऐसे ही फील हो रहा है, सो it's amazing.
तो आप ये देख सकते हैं कि ये मुंबई से आई हुई लड़कियां हैं जो अपनी जो मनाली के ट्रिप को बता रही हैं कि जब इग्लू हाउस में ये ठहरी हैं तो किस तरीके से उनका ये एक्सपीरियंस रहा है और कहीं ना कहीं तमाम टूरिस्ट जो यहाँ पर पहुंच रहे हैं वो इसी तरीके का एक्सपीरियंस लेकर लौट रहे हैं। संदीप सिंह, जी मीडिया, मनाली, हिमाचल प्रदेश।
आपने देखा कि कैसे सैलानी बर्फ के बने इन घरों में मौसम का लुत्फ उठा रहे हैं, लेकिन इस इग्लू हाउस का कॉन्सेप्ट कहां से आया और किसने इसकी शुरुआत की, ये भी आपको बताते हैं।
इन इग्लू हाउस को खोलने का आइडिया मनाली में ही रहने वाले दो लड़कों का था।
इस साल विंटर बहुत ही अच्छा है और इग्लू के लिए तो बहुत ही सुपर टाइम है।
तो जितना भी टूरिस्ट आता है जैसे यहाँ पे तो बहुत मतलब गच होके जाता है, जैसे <laughs> खुश होके जाता है जैसे मतलब।
सैलानी आ रहे हैं ताकि इस इग्लू हाउस का लुत्फ जो है वो यहाँ पर ले सकें। आपको ये हमटा पास की खूबसूरत पहाड़ियों का एक बार दृश्य दिखा देते हैं। ये ऐसा स्थान है जो इन दिनों सैलानियों की पहली पसंद बना हुआ है।
तो हो जाइए तैयार, पैक कर लीजिए अपने बैग को और पहुंच जाइए मनाली बर्फ के इन घरों में रहने के लिए। कड़ाके की ठंड थोड़ी परेशान जरूर करेगी, लेकिन एक खास एहसास भी होगा जो वाकई सबसे अलग होगा।
हिमाचल प्रदेश में बर्फबारी लोगों के लिए मुसीबत बढ़ाने वाली है। यहां मौसम की मार और तेज हो सकती है। दरअसल मौसम विभाग ने यहां अगले 4 दिनों के लिए भारी बर्फबारी का अलर्ट जारी किया है। अगले 4 दिन हिमाचल प्रदेश पर भारी पड़ने वाले हैं। मौसम विभाग ने हिमाचल प्रदेश में येलो वार्निंग जारी की है। आज से लेकर 16 जनवरी तक शिमला, मनाली, कल्पा, केलांग समेत कई पहाड़ी इलाकों में भारी बर्फबारी की आशंका जताई गई है। मनाली की इन तस्वीरों को देखिए, दूर दूर तक आपको सिर्फ बर्फ ही बर्फ दिखाई देगी और कुछ नहीं। पेड़, सड़क, मकान, दुकान सब बर्फ से लदे पड़े हैं। हिमाचल प्रदेश में 54 हाईवे मिलाकर 600 से ज्यादा सड़कें बंद हैं। कुल मिलाकर सड़कों की स्थिति हर किसी के लिए चुनौती बनी हुई है। जो टूरिस्ट इन इलाकों में पहुंचे हैं उन्हें वापस जाने में खासी दिक्कतें हो रही हैं।
हिमाचल की तरह देवभूमि उत्तराखंड में भी बर्फबारी से बुरा हाल है।
हिमाचल प्रदेश की तरह उत्तराखंड में भी जबरदस्त बर्फबारी ने लोगों की जिंदगी पर ब्रेक लगा दिया है। हाईवे से लेकर गली तक बर्फ से जमी हुई है। मसूरी और धनौल्टी में बर्फ सफेद आफत बन गई है। धनौल्टी के ज्यादातर गांव में कई दिनों से बिजली नहीं है। लोगों के सामने खाने पीने की भी समस्या हो गई है। ग्रामीणों को पशुओं के लिए चारा पत्ती समेत आग जलाने के लकड़ियों तक के लिए काफी जद्दोजहद करनी पड़ रही है। इलाके की कई सड़कें बंद हो चुकी हैं, जिन्हें जेसीबी की मदद से खोलने का काम किया जा रहा है।
और Kashmir से एक बुरी खबर आई है। गुलमर्ग के बर्फीले इलाके में तैनात सेना का एक जवान लापता हो गया है। आशंका जताई जा रही है कि राजेंद्र नेगी नाम का ये जवान बर्फ में फिसलकर पाकिस्तान की सीमा में जा घुसा है। यह खबर आने के बाद देहरादून में रहने वाले उनके पूरे परिवार में कोहराम मच गया है। एक छोटा सा ब्रेक यहां लेते हैं, फौरन लौटेंगे। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, बने रहिए हमारे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। कर्नाटक में जीसस क्राइस्ट की मूर्ति पर जंग शुरू हो गई है। कर्नाटक के कनकपुरा में बन रही जीसस क्राइस्ट की मूर्ति के खिलाफ बीजेपी आरएसएस के विरोध प्रदर्शन की वजह से तनाव बढ़ गया है। आरोप है कि जीसस क्राइस्ट की मूर्ति कांग्रेस नेता डीके शिवकुमार बनवा रहे हैं। कर्नाटक के कनकपुरा में 114 फीट ऊंची प्रतिमा बनाई जा रही है। इसके खिलाफ बीजेपी और आरएसएस विरोध कर रहे हैं और इसके लिए बीजेपी आरएसएस ने चलो कनकपुरा का नारा भी दिया है। बीजेपी के विरोध की वजह से यहां पर तनाव बढ़ गया है। तनावपूर्ण माहौल को देखते हुए जिला प्रशासन ने यहां करीब 1000 पुलिसकर्मियों की तैनाती कर दी है।
It is not my decision. It is the decision of the Christian community villagers that hundreds of various RSS leaders or BJP leaders come, shout and go.
Delhi में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ विपक्ष ने बैठक बुलाई थी, लेकिन इस बैठक में CAA पर विपक्ष की फूट खुलकर सामने आ गई। इस बैठक में ना तो ममता बनर्जी आई और ना ही मायावती पहुंची। शिवसेना, आम आदमी पार्टी भी इस बैठक में मौजूद नहीं थे। 23 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक विपक्ष save constitution, save democracy, save India week मनाएगा। 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस और 30 जनवरी को गांधी जी की पुण्यतिथि के दिन पूरे देश में विपक्ष का सड़क पर प्रदर्शन होगा। यहां लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, क्योंकि ब्रेक के बाद भी Zee News पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।